नमस्थकार दोस्तों मैरा नाम सूनिल कुमार हैं। दोस्तों आज हम जानेंगे की हरडा के क्या फाय다가 होते है तो दोस्तों हरडा तो अपने नाम सुना होगा? नाई सुना तो आप इस वीडियोचा में देख रहे हां। यू सामने आपको फीले रंकी दिख रही है हरड एक ऐसी द्वाई है जो हर ब्हत काम आता है अगर अगर आप और मुम्हें चुबाने से बहुत सी ब्हारी वारे जाने ने के क्या क्या फाइद हैं तो दोस्तो हरड जो होती है हमारे सबसे पहले जो होती है पेट में पाचन अगर आपका पाचन ततर कम जो रहे हैं और आपकी आप कुछ भी खाते हैं आपका पेट वर जाता है और जिसके करन वो क्या होता है कि आपके पेट में गैस बन जाती है तो दोस्तों अगर आप हरड का चूरन खाते हैं खाना खाने के बाद या उसकी गांट दबाते हैं चबाते हैं तो जिससे आपका जो पे पाचन होता है वो पाचन जो भी खाना खाया तो पच जाता है और आपकी जो एसजटी खत्म हो जाती है जिससे आपके पेट से रिलेटर को इसा तो भी बिमारी होती है वो बिल्कुल खुतम कर देता है नमबर दो अर्ण आपके पीट के अंदर अगर कीडे हैं तो कीडे को भी यह पर अगर शोर कई और किसी और कोई और प्रॉलम में पेट से assignments ने लेटेड़ हर्ति की जो होती है तीनों फॉलो त्रिफिला में पाय जाने वाले तीनों फॉलो मैंसे एक है ये एक बहुत ही परसीद कारे कलब जड़ी बूटी है हर्ति की उतर भारत मैधिक मातरां पाय जाता है भारत हम प्शेश्टिय निचले हमाले क्षेतर मैं रावी तट से लेकर पांच जार फीट की उंचाय पर पाए जाता है इस पेड़ के फल जड़े और चाल का प्योग हर बल दुआओं को तियार करने में के जाता है यह जो आप देख रहे हैं यह हारड है हारड फल एक गुठली दार जैसा फल है जिसकी लंबाई दो सेंटीमेटर और चार सेंटीमेटर चुड़ाई और बारा सेंटीमेटर होती है इसका कार अंडा कार होता है यह पकने के बाद हरे रंग से काले रंग में बदल जाते हैं भारत में हरड को अनिक नमों से जाना जाता है इसे उर्दू में हिंदी में हर्द और तमिल में कदूके और मराठी में हिर्दा और असमिया में इसे ही लिखा और बंगाली में इसको होरी टोकी केसला और खटा होरी टोकी कहा जाता है आयरुवेद में ऐसे अमरिता प्रानदा और काहिस्ता आदी नमों से जाना जाता है हरती की में नमक को छोड़कर पांचो वरस मदूर तीखा कड़वा और कसेला और खटा पाए जाते है तो दोस्तो ये तो सुना कि आपने इसके किस किस नम से जाना जाता है दोस्तो अगर आपके आपको बवासीर है तो हरती की से हरड से बवासीर भी दूर होती है अगर आप हरड का चूरून लगाएं जापर आपको बवासीर है तो जिससे उसका जो जलन होता कम होती है इसे हमारे पेट का पार्चन शक्ति बढ़ती है तिल्ली रोग जो होता है हरड से तिल्ली रोग दूर होता है अगर किसी को उल्टी है उल्टी भी इसे हमारी अगर इसका आप चुरोने लेते हैं तो हरड के साथ आपको शहद लेते हैं तो इसे आपकी उल्टी बंद हो जाती है अगर आपको यौन से यौन से लेटल कोई प्रॉलम है आपको श्रीर के अपको लगता है कि आप श्रीर से कम जो रहे हैं तो आप इसको यौन के लिए भी आप यूज का सकते हैं इससे हमारे बालों का रंग जो होता है काला होता है अगर हमारा मूझ छल गया है तो मूझ के छिले हुए चाले जो होता है हरड का चुरूणा लगाने से वह चाले टीक हो जाते हैं तो दोस्तो आपने देखा कि हारड़ा हमारे कितने काम आती है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लेश इस वीडियो को जरू लाइक करें शेयर करें साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जैहिंज जैबारत